गाइस यहाँ मैं बना रही हूँ नान रोटी। नान रोटी गैस चूल्हे पे भी बनाया जा सकता है। मैं कभी सिंपली आप लोगों को ये रेसिपी शेयर कर दूँगी। तो ये ले जा रही हूँ मैं रोटी और यहाँ मैंने ले लिया है शाही पनीर ले लिया है। आप देख सकते हैं पनीर का कलर बहुत अच्छा आया हुआ है। तो then guys आप सब भी मेरे साथ खाइए। तो गाइस यहाँ मैं धो रही हूँ टमाटर। आज मैं बनाऊँगी टमाटर की मीठी चटनी, जो इसके पहले भी एक बार रेसिपी शेयर की थी तो वही मैं बनाने वाली हूँ। तो चलिए पहले मैं आप लोगों से बात कर लेती हूँ, फिर टमाटर की चटनी बनाऊँगी। Hi guys welcome back to Primemom Vlogs मैं हूँ आपकी दोस्त श्वेता। तो आज मैंने सोचा कि पहले हम लोग ढेर सारी बातें कर लेंगे, उसके बाद मैं बनाऊँगी टमाटर की चटनी। तो अभी किचन में टमाटर धुल कर रख दिया है मैंने। तो गाइज आज मैंने पहनी है मल्टी कलर्स की साड़ी। मैं पूरी साड़ी का लुक मैं थोड़ी देर में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और मैंने ये गले में पहना हुआ है, ये गले का जो भी सेट है ये मैंने दिल्ली से खरीदा था जब फरवरी में गई थी, जब मैं घूमने के लिए उस टाइम। और अच्छा खासा एक कमेंट्स आ रहा है, मेरी जो बिंदिया है ना, इन बिंदियों को लेकर आ रहा है कमेंट्स। एक मैम है यूट्यूबर जॉकी, जिन्होंने मुझे कमेंट्स दिया है कि आपकी बिंदिया बहुत अच्छी है, बहुत प्यारी है। Thank you so much ma'am, आपने इतना अच्छा इतना प्यारा कमेंट्स दिया मुझे। इसके पहले आपको पता है, आई थिंक 10 या 15 दिन पहले जब मैं रेड बिंदी लगाई थी तो एक लेडी ने बोला कि जब मैंने फर्स्ट टाइम आपको देखा आप इतनी बड़ी बिंदिया लगाई हो, तो मुझे ये लगा कि जो, जो, जो भी लेडीज़ बड़ी बिंदियाँ लगाती हैं वो खतरनाक होती हैं, लेकिन आपको देखकर ये प्रूफ हो गया कि आप बहुत खतरनाक हो। तो वो जो भी है मैं उनसे कहना चाहती हूँ, यार मैं बिल्कुल भी खतरनाक नहीं हूँ, मैं भी आप लोगों की तरह ही हूँ। <laughs> कई बार इंसान को गुस्सा आ जाता है, आप लोगों को भी कई बार घर में गुस्सा आता हुआ। तो चलिए चलते हैं छत पे, तो फिर वहां करेंगे ढेर सारी बातें। एक बार मैं साड़ी के लुक को दिखा दूँ, नहीं तो बाद में फिर आप लोग चले जाओगे तो फिर कैसे दिखाऊँगी? तो दिखा देती हूँ।
तो गाइज़ मैं आ गई हूँ अपने छत पे एंड uh, आज की हर रोज़ तो हम एक क्रिएटर का नाम लेते ही हैं, हम लोगों के लिए ये चीज़ें तो कॉमन सी हो गई है। तो आज की जो क्रिएटर हैं वो हैं Vlogger Saroj. तो जो Vlogger Saroj हैं वो इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाती हैं जो आपके हेयर केयर के लिए, आपके फेस के लिए जो घरेलू नुस्खे होते हैं वो सारी चीज़ें बताती हैं वो। तो जाइए आप उनके जो भी हैं चैनल पे जाइए और आप उनके काम को अप्रिशिएट कीजिए। तो आज आपने जो जो कमेंट्स किए हैं उन सब के मैं नाम लेने वाली हूँ। लगता मैं दिखाई नहीं दे रही हूँ, रुक जाओ मैं एक मिनट में अपना जो भी है ना आ सुंदर चेहरा मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। दिख रहा है? ओहो, अब अब दिख रहा है। हाँ तो रोली, जो प्यारे प्यारे जो कमेंट्स आए हैं वो हैं रोली वर्मा और आशुतोष कुमार, हर्षा, अर्चना, निभा और हैं Annu ji, Mankaran and Soma, Harsh, Aishwarya blogs, Kavita, Pooja and Meera Sharma, Priyanka Raghav और हैं Khushi and Saksham and Mamma, Rupam, Neelam and Treta Tyagi, Renu Singh and Kavita Kumari और साथ में एक हैं जिन्होंने बहुत स्वीट सा मैसेज भेजा है रूह के लिए, लव you रूह बेटा, God bless you, thank you so much sweetie Sanjeet. और कमेंट्स आए हुए हैं, बहुत सारे कमेंट्स हैं। एक है मीना सजवान का कि उन्हें ये रेसिपी जो मैंने लिट्टी वाली रेसिपी शेयर की वो उन्हें बहुत अच्छा लगा और I think overall सबके नाम हो गए। तो guys thank you so much इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करने के लिए, इतना अच्छा लगा ये सारे कमेंट्स को पढ़ के। और साथ ही साथ कुछ ऐसे कमेंट्स भी आए हैं जिनके बारे में मुझे I think एक दो दिन पहले ही बात करनी चाहिए, लेकिन क्या होता है ना कि जब बहुत सारी चीज़ें होती है ना, मैं उनको चाहती हूँ कि उन चीज़ों को मैं इग्नोर करूँ, लेकिन कई बार क्या होता है ना कि इग्नोर करने से बात नहीं बनती है और बात बढ़ जाती है और कई बार हम इग्नोर कर देते हैं तो चलो ठीक है, मैनेज हो जाती है चीज़ें। तो जो आज मैं बात करने वाली हूँ वो चीज़ें मैनेज होने वाली नहीं है, इसीलिए मैंने सोचा कि आप लोगों से क्लियरली सारी बातें कर लूँ कि आखिर क्या हो रहा है, किस तरह के कमेंट्स आ रहे हैं और इन सब के बीच कौन परेशान हो रहा है, वो सारी चीज़ें मैं अभी बैठ के बात कर लेती हूँ।
देखिए, जो भी पूरी बात है वो मैं अब फाइनली मैं समझ चुकी हूँ कि मैटर क्या है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दूँ। तो देखिए, जो भी मैटर है वो
दो तरह के टीम के बीच है। चलिए कंसीडर कर दिए, एक टीम शीला का टीम है, एक टीम मुन्नी का टीम है, ठीक है। यहाँ इस दोनों नामों को, शीला और मुन्नी को कोई खुद पे नहीं ले, लेकिन जो लोग हैं, जो पर्सन हैं, मैं उनका नाम इस ब्लॉग के अंदर डिस्क्लोज़ नहीं करना चाहती, क्योंकि मैं पर्सनली किसी को डिफेम नहीं करना चाहती। हमेशा एक चीज़ होता है कि पता नहीं कि लोग मुझे बार बार विवादों में फंसाने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, जो शीला का टीम है ये बोलता है कि मुन्नी गालियाँ देती है, मुन्नी को ब्लॉक करो। जो मुन्नी का टीम है ये बोलता है कि शीला गालियाँ देती है, शीला को ब्लॉक करो, ठीक है। अब मैं गाइज आप लोगों से मैं पूछना चाहती हूँ, अब मेरी क्या राय है, पहले मैं वो बता दूँ। मेरी राय ये है कि दोनों ही टीमें जो होता है गालियाँ, दोनों ही टीमें गालियाँ दे रही है, ये भी दे रही है, वो भी दे रही है। ये भी बोल रही है मुझे ब्लॉक मत करो, उसको करो। वो शीला भी बोल रही है कि मुन्नी को ब्लॉक करो। तो दोनों के बीच ऐसा ही चल रहा है और दोनों ने बहुत तरह से हदें पार की हैं, ठीक है। एक जो है एक बहुत रूल्स रेगुलेशन पे जाती हैं और साथ में मुझे भी ब्लेम करने की कोशिश करती हैं कि सब तुम्हारा किया धरा है, ये है वो है। तो देखिए यहाँ पे मैं एक चीज़ कहूँगी कि यहाँ पे जो भी है कोई जज नहीं है, ठीक है। और मैं एज ए चैनल होस्ट मैं आपकी दोस्त हूँ और आप लोग जिस तरह के कंटेंट को देखना चाहते हैं मैं उस तरह के कंटेंट को दिखाती हूँ। कहीं ना कहीं कल मैंने एक लाइन बोली थी कि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं मैं उनको फॉलो करती हूँ, ठीक है, दूसरे यूट्यूबर्स की तरह नहीं कि यूट्यूबर्स को सब्सक्राइबर फॉलो करते हैं। मेरा वो लाइन बोलने का एक ही पॉजिटिव मतलब ये था कि जो मेरे सब्सक्राइबर देखना चाहते हैं, मेरी जिस एक्टिविटी को देखना चाहते हैं, मैं वही चीज़ें दिखाती हूँ। और बाकी मैं एक डेढ़ महीने से ब्लॉग्स बना रही हूँ, आप लोगों को पता है कि ऑलरेडी मेरे चैनल की क्या स्थिति है, मैं खुद कितना परेशान हूँ। इसके बावजूद भी विवादों में फंसाया जा रहा है, लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं। तो जो शीला और मुन्नी, इन दोनों में से मैं एक एक चीज़ दोनों को कहना चाहूँगी कि आप लोग जो भी हैं ब्लॉग्स को देखती हैं, देखिए, एंड उसके बाद ये जो भी होता है कि अपने इस तरह के लैंग्वेजेस यूज़ करने का, वो आप लोग मत यूज़ कीजिए। आप दोनों में से कोई मत यूज़ कीजिए, ठीक है। ये मेरी जो भी होगी, ये मेरी आप लोगों के लिए लास्ट वार्निंग होगी। और बाकी जो अगला स्टेप है वो मैं कल के ब्लॉग में बताऊंगी कि करना क्या है। तो जो भी आ, मेरे सब्सक्राइबर हैं मैं उनसे कहना चाहूँगी, आप लोगों को क्या लगता है क्या करना चाहिए मुझे, क्या इन दोनों को आपस में मैटर सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि इन सारे मैटर के बीच में मैं इन्वॉल्व नहीं हूँ। मेरे बस कमेंट सेक्शन के अंदर ये मैटर्स चल रहे हैं पूरे दिन, कभी कोई मैसेज कर रहा है, कभी कोई मैसेज कर रहा है, आपको पढ़ी नहीं है, आप देखते नहीं है कमेंट्स। देखिए आप, अगर आप एज ए मदर हैं, आपको भी पता है छोटा बच्चा रहता है, इंसान क्या क्या करेगा, लेकिन मुझसे जितना होता है मैं वो करूँगी, ठीक है, और मैं कर भी रही हूँ आप सबके साथ। मैं अपनी लाइफ स्टाइल, अपनी चीज़ें, मैं गांव में रहती हूँ, वो चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, लेकिन इसके बावजूद ये सारी चीज़ें हो रही है। अब आप लोग ही बताएंगे कि मुझे क्या करना चाहिए।
तो then guys I think मेरी जो भी बातें करनी थी, मैं यहाँ बैठ के बात कर रही थी, वो मैंने बातें कर ली। और बस यही कहूँगी कि मैं आऊँगी अब नेक्स्ट डे ब्लॉग के अंदर, तो आप लोग बता देना, ये बता देना मुझे कि अब मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं। देखिए ये एक छोटा सा मैटर नहीं है कि सिर्फ दो टीम है तो इनको भी ब्लॉक कर दो उनको भी ब्लॉक कर दो, बात ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि इन सब के बीच बहुत सारे लोग ये सारी चीज़ें कमेंट्स कर रहे हैं और बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते थे कि मैं इस बारे में क्या सोचती हूँ। देखिए जहाँ जहाँ भी कहीं भी गाली वाली बात होगी तो मैं यही सोचूंगी कि आप में से कोई भी गालियाँ मत दो, क्योंकि आप गालियाँ लिख के जाते हो ना, कोई और आके रीड करता है। अब मैं कितनी डिलीट करूँगी गालियाँ, आप लोग मेरी सिचुएशन को भी समझें। तो then guys मैं ब्लॉग को यहीं पे एंड कर रही हूँ और मैंने छत पे कुछ कपड़े वगैरह डाले हैं तो मैं कपड़े ले लेती हूँ, नीचे जाऊँ मैं। कल मैं मिलती हूँ आप सबसे।
तो गाइज़ यहाँ हो गया है मेरा मूड ऑफ एंड मैं कल बनाऊंगी टमाटर की मीठी चटनी, तो कल आप लोग देखना।
तो गाइज ये सारे कुछ कपड़े मैंने आज धोए थे, अब मैं ले जा रही हूँ। कल के ब्लॉग में सोच समझ के जवाब देना, ओके? तब तक के लिए bye bye, love you, take care.